Hey guys, welcome back to our YouTube channel the Info Ocean में एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं दुनिया के कुछ ऐसे अनसुलझे रहस्यों के बारे में जिनका नाम सुनते ही विज्ञान भी मौन हो जाता है। ऐसा इसलिए है क्योंकि सालों बीत जाने के बाद भी इन रहस्यों को सुलझाने में आज का आधुनिक विज्ञान असमर्थ रहा है। इन रहस्यों के बारे में सुनकर आप भी चौंक जाएंगे। तो ये रहस्य कौन से हैं ये जानने के लिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। Let's get started. Nazca lines या नाज़का रेगिस्तान ये एक बड़ा ही अनसुलझा और अजीबोगरीब रहस्य है। दक्षिणी पेरू में मौजूद इन रेगिस्तानी सतह पर कुछ ऐसी आकृतियां बनी हुई है जिसे देखकर हर कोई हैरान रह जाता है। इनमें से कुछ रेखाएं इंसानों, जानवरों और पौधों के जैसे मालूम पड़ती है। इसके अलावा यहाँ सतह पर कुछ सीधी रेखाएं भी देखने को मिलती है और माना जाता है कि ये रेखाएं करीब 200 ईसा पूर्व से यहाँ पर मौजूद है। ये रेखाएं करीब 500 वर्ग किलोमीटर में फैली हुई है। कहते हैं कि यहाँ पर यूएफओ उतरे थे और जिनके चलते ही इन रेखाओं का निर्माण हुआ है। मिनेसोटा डेविल्स वाटरफॉल, इस झरने को काफी रहस्यमयी माना जाता है। इस झरने में ऊपर से पानी की दो धाराएं बहती है। इनमें से एक धारा अन्य सामान्य धाराओं की तरह ही बहती है और इसके बहने का मार्ग भी निश्चित होता है, पर पानी की दूसरी धारा एक रहस्यमयी छेद में जाकर गिरती है और वहीं से सारा पानी गायब हो जाता है। आखिर ये पानी जाता कहाँ है? इस झरने के नीचे कोई गुफा तो नहीं? इतना सारा पानी किसी एक छोटे से छेद में कैसे समा सकता है? इन सारे सवालों का जवाब विज्ञान भी नहीं दे पाया है। पानी की इतनी बड़ी धारा एक छोटे से छेद में जाकर समा जाती है और गायब हो जाती है। इसी वजह से इस जगह को द डेविल्स कैटल का नाम दिया गया है। अमेज़न नदी, हम सबको पता है कि हर एक नदी का कोई ना कोई एक स्टार्टिंग पॉइंट होता है जहां से वो बहना शुरू होती है और अन्य जगहों पर पहुंचती है। इन जगहों से निकलने वाली कई धाराएं एक साथ मिलती है और एक जगह पर मिलकर ये नदी को लंबा और विशाल स्वरूप देती हैं। दुनिया की सबसे लंबी नदियों में से एक अमेज़न नदी है। इस नदी की लंबाई और विशालता देखकर मन में एक ही विचार आता है कि इस नदी की कई सारी धाराएं होंगी और ये धाराएं अलग-अलग जगहों से निकलकर एक जगह पर जमा होती हैं, जहां पर ये नदी विशाल स्वरूप धारण करती है। आपको जानकर हैरानी होगी कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वैज्ञानिक और भूगोल जानकार बताते हैं कि इस नदी का सिर्फ एक ही स्टार्टिंग पॉइंट है। सिर्फ एक ही जगह से इस नदी की एक ही विशालकाय धारा निकलती है और ये अमेज़न नदी को दुनिया की सबसे लंबी नदियों की लिस्ट में शामिल करती है।
The Mothman creature America के पॉइंट प्लेजेंट कस्बे में 1966 में एक सात फीट ऊंचा और खूंखार अजीबोगरीब सा जानवर देखने मिला था। लोगों का कहना था कि ये जानवर बार-बार इसी जगह पर आकर उनको डराता था और लोगों ने उसे मॉथमैन का नाम दिया था। 15 दिसंबर 1967 में यहाँ का फेमस सिल्वर ब्रिज टूटकर गिर गया था, जिसकी वजह से कई लोगों ने अपनी जान गंवाई थी। इस घटना के बाद यहाँ के लोगों ने मॉथमैन को फिर कभी भी नहीं देखा। इसकी वजह से ये सवाल उठता है कि क्या सच में मॉथमैन नाम के किसी जानवर का अस्तित्व था या फिर ये महज एक कहानी और किस्से थे। मॉथमैन सच में था या नहीं, ये बात तो आज तक कोई नहीं जानता, पर अमेरिका में मॉथमैन म्यूजियम बनाया गया है और इसी के बाहर मॉथमैन का एक बड़ा सा स्टैचू भी रखा गया है। सत्तर सालों से लगा हुआ ट्रैफिक जैम। बेल्जियम देश के एक जंगल में पिछले सत्तर सालों से भयंकर ट्रैफिक जाम लगा हुआ है और कहा जाता है कि इसमें 500 से भी ज्यादा कारें फंसी हुई है। यहाँ के लोगों का कहना और मानना ये है कि दूसरे विश्व युद्ध के होने के बाद यह घटना हुई होगी। इस जगह को लोग कार का कब्रिस्तान कहते हैं। पिछले सत्तर सालों से लगा ये ट्रैफिक जैम आज भी एक अनसुलझा रहस्य है। तो ये थे दुनिया के कुछ ऐसे अनसुलझे रहस्य जिनके जवाब आज भी विज्ञान के पास नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। पास के बेल आइकन को प्रेस करके लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले पाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।